हम लोग 25-30 हैं, लेकिन हम लोग सब के सब 100 के बराबर हैं।
साल में एक बार नोटिफिकेशन आता है, 200 पद निकलते हैं, तो 200 पद के लिए सर यहाँ पे 5 लाख 6 लाख बेरोजगार हैं। लेकिन सर यहाँ पे मेजर मुद्दा ये है कि ये भी एक ऐसा वैकेंसी है CGPSC राज्यसेवापरीक्षा का, और उसके पश्चात जो वैकेंसीज जारी हो सकती है जैसे कि ADO हो गया, हॉस्टल वार्डन, आरआई, पटवारी और अमीन।
इस प्रकार के वीडियोस को अधिक से अधिक लोगों के बीच शेयर करिए। तो चलिएगा दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है। दोस्तों वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि देखिएगा छात्रों की तरफ से सनसनीखेज प्रश्नों का पूरा अंबार वगैरह आ गया है। दरअसल आप सभी साथी जानते हैं कि हमने एक नया सेशन वगैरह स्टार्ट किया है, जिसके तहत हफ्ते के 3 दिन यानी कि ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को हम लोग आप लोग की तरफ से निकल कर आने वाले 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को पिक करते हैं, उन पर डिटेलिंग वगैरह करते हैं। तो देखिएगा इस बार CMO भर्ती हो या फिर ADO RI भर्ती हो या फिर हॉस्टल वार्डन भर्ती हो या फिर CSEB सहकारिता सांख्यिकी अधिकारी, समस्त मोस्ट इंपॉर्टेंट भर्तियों पर आप लोगों की तरफ से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न वगैरह निकल कर आ रहे हैं, इन पर हम लोग बात करेंगे। साथ साथ देखिएगा हमारे प्रदेश की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट भर्ती है जिसको लेकर मामला COURT में चला गया है, COURT पर इस पर सुनवाई वगैरह चल रही है। क्या है पूरा माजरा, काफी डिटेल में इस वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, तभी आप चीजों को समझ पाएंगे। तो चलिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दों पर डिस्कशन वगैरह स्टार्ट करते हैं। लेकिन सबसे पहले तो छात्रों की तरफ से 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न वगैरह निकल कर आ रहे थे जिनको हमने पिक किए थे, इन पर जो है उत्तर वगैरह मैं देते हुए चलता हूँ। इसमें देखिएगा जो पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है वह ये है कि सर यहाँ पे सांख्यिकी अधिकारी को जो पोस्ट वगैरह अभी जारी हुआ है, भर्ती वगैरह जारी हुई है, इसमें कौन-कौन आवेदन वगैरह कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर प्रश्न को देखिएगा पूछा है उमाकांत भाई ने, और इनमें भी देखिएगा उन्होंने स्पेसिफाई किया है कि गणित विषय में स्नातक दिया हुआ है यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में, तो क्या यहाँ पे जो इंजीनियर्स वगैरह हैं उन लोग फॉर्म भर पाएंगे या नहीं भर पाएंगे। तो देखिएगा उत्तर के रूप में बता दूं, यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता वाला मैंने कॉलम वगैरह ओपन करके रखा है, और जैसे कि आपने गणित विषय वाला पूछा है तो हमें मेंशन किया गया है कि गणित विषय सहित स्नातक, यानी कि देखिएगा आपके पास जो गणित विषय है ये मेजर होना चाहिए, यानी आपकी पूरे ग्रेजुएशन की डिग्री का ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होना चाहिए। तो वैसे में देखिएगा आपका जो इंजीनियरिंग डिग्री है इसमें देखिए कुछ सेमेस्टर के लिए ही आपका मैथ्स वाला बैकग्राउंड रहता है, तो देखिएगा ये जो है फुलफिल नहीं करता है आपकी शैक्षणिक योग्यता को। मेरे अनुसार बीएससी मैथ्स वालों को यहाँ पे मौका मिलने वाला है। बाकी देखिएगा और ज्यादा डिटेल में इसका उत्तर चाहिए तो आप विभाग से पूछ सकते हैं, लेकिन मेरे अनुसार बीएससी मैथ्स वालों को यहाँ पे उल्लेखित किया गया, यानी कि वो लोग यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब चलिएगा जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस पर भी बात कर लेते हैं। दरअसल यहाँ पे पूछा गया है कि CSEB भर्ती का एग्जाम डेट वगैरह क्या होगा। इस पर्टिकुलर प्रश्न को पूछा है धनेंद्र साहू भाई ने। तो देखिएगा उत्तर के रूप में हम बता दूं, चाहे वो CSEB भर्ती हो या फिर सहकारिता भर्ती हो या फिर प्रयोगशाला परिचारक भर्ती हो, यानी कि जिनका भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन वगैरह वर्तमान डेट में जारी हुआ है, सबका देखिएगा एग्जाम डेट्स वगैरह दिसंबर मिड यानी कि दिसंबर 15 के बाद से ही देखने को मिलेगा, उसके पहले मुश्किल है क्योंकि इलेक्शन का ड्यूरेशन है। ऐसे में देखिएगा जिनका डेट अनाउंस हो चुका था उनको तब परमिशन नहीं मिल रहा, तो देखिए ये सब तो डेट भी अनाउंस नहीं हुआ है, इनको कैसे करके परमिशन मिलेगा। तो देखिएगा दिसंबर मिड के बाद से ही संभावनाएं बनती है कि जितने भी यहाँ पे नोटिफिकेशन वगैरह जारी हुए हैं उनका एग्जाम डेट्स वगैरह आपको देखने को मिले, तो उसके आधार पर तैयारी करिएगा आप लोग। अब चलिए जो तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस पर बात कर लेते हैं। दरअसल यहाँ पे पूछा गया है कि CMO का तैयारी क्या हमको बंद कर देना चाहिए क्या, इस पर्टिकुलर प्रश्न को पूछा है मनोज गहरवार भाई ने। तो देखिएगा उत्तर के रूप में मैं बता दूं, मैंने आज तक ऐसा कोई दावा नहीं किया है या फिर आप लोगों को कहा नहीं है कि CMO की भर्ती सेपरेट रूप में जारी होगी, क्योंकि मुझे आज तक कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो कि डिपार्टमेंट होते हैं वो कभी नहीं मिले थे, इसलिए मैंने ऐसा कोई दावा नहीं किया है। सेकेंडली देखिएगा यदि आप लोग CMO भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो मैं बता दूं वर्ष 2018 या 19 के बाद से कभी भी CMO की सेपरेट भर्ती हमको देखने को नहीं मिली है। उसके बाद से समस्त जो CMO के पोस्ट वगैरह है, चाहे वो ख वर्ग के हो या फिर ग वर्ग के हो, देखिएगा इनकी वैकेंसीज वगैरह जो CGPSC राज्यसेवापरीक्षा होती है उसमें दो चार की संख्या में ऐड होके आ जाती है। तो देखिएगा इसका वैकेंसी अलग से आएगा या नहीं आएगा मुझे पता नहीं है, ना ही मैंने कोई दावा किया है। बाकी देखिएगा CGPSC राज्यसेवापरीक्षा के माध्यम से आने के पूरे गुंजाइश है, तो उसके आधार पर आप तैयारी कर सकते हैं और वहां से भी सिलेक्शन वगैरह ले सकते हैं। हालांकि प्रोसेस थोड़ा लंबा रहेगा, लेकिन यदि वो पोस्ट ही टारगेट कर रहे थे तो वहां से भी ले सकते हैं। बाकी जहां तक बात प्रिपरेशन बंद करने की आती है ना, तो ये जो पूरी सोच है आपकी यही पूरी गलत और नेगेटिव है। दरअसल मैं बता दूं, लास्ट टाइम जब CMO सेपरेट बेसिस में हुआ था तो उसका सिलेबस वगैरह जाके देखिएगा, उसमें कुछ पार्ट्स ऐसे भी थे जो कि कॉमन पार्ट्स होते हैं जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपके काम आते हैं, तो उनको पढ़ते हुए चलिए ना। बाकी बाई चांस यदि CMO सेपरेट बेसिस में आता है तो उसमें जो भी एडिशनल पार्ट है उसको लास्ट में पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वैसे भी CGPSC का जब भी पेपर होता है तो आपको डेढ़ से दो महीना तो मिलता ही है टाइम, तो उस दौरान उसको पढ़ लीजिएगा। लेकिन बाकी पार्ट जो कि आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आएंगे उनको तो प्रिपेयर करते रहिए। मैं प्रिपरेशन छोड़ दूंगा इसमें तो सिर्फ आपका ही नुकसान है, तो ऐसा सोच कभी भी नहीं रखना है। अब चलिएगा जो चौथा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। दरअसल यहाँ पे पूछा गया है कि एडीओ एवं आरआई भर्ती इलेक्शन के बाद आएगी या नहीं आएगी, इस पर्टिकुलर प्रश्न को पूछा है आर के यादव भाई ने। तो उत्तर के रूप में मैं बता दूं, देखिएगा कोई भी भर्ती आएगी या नहीं आएगी ये डिपेंड करता है विभाग को उस पर्टिकुलर भर्ती की कितनी ज्यादा नीड है। और देखिएगा यदि मैं एडीओ एवं आरआई भर्ती की बात करूं तो विभाग को बहुत ज्यादा नीड है इन समस्त पदों पर भर्तियों की। अब कैसे करके नीड है वो बता देता हूं। सबसे पहले देखिएगा कुछ ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स वगैरह मैं आपको शो करते हुए चल रहा हूं, उसके माध्यम से चर्चा को आगे बढ़ाता हूं। ये जो पहला डॉक्यूमेंट है ये संबंधित है एडीओ भर्ती से, और देखिएगा यहाँ पे डेट वगैरह मेंशन किया गया है एक चार दो हजार इक्कीस की स्थिति में सारे अपडेट्स वगैरह दिए गए हैं। दरअसल यहाँ पे बताया गया है कि इस पर्टिकुलर डेट तक इस विभाग में एडीओ के कुल कितने पदों का सेटअप है, 790 पदों का सेटअप है, जिसमें देखिएगा 520 कर्मचारी जो है कार्यरत है एज अ एडीओ। इसमें भी देखिएगा साइड में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है कि यहाँ पे जो जितने कर्मचारी कार्यरत हैं, यानी कि जो 520 कर्मचारी कार्यरत हैं, इनमें भी 202 कर्मचारियों का प्रमोशन वगैरह होना है अलग अलग चरणों में। ये 2021 के डेट की बात की जा रही है और आज 2023 हो गया, यानी कि बहुत से कर्मचारियों के यहाँ पे प्रमोशन वगैरह हो गया है। इन समस्त प्रमोशन के पश्चात देखिएगा कुल कितने ADO के पोस्ट रिक्त रह जाएँगे, चार सौ बहत्तर पोस्ट जो है रिक्त रह जाएँगे। यानी कि विभाग में सेटअप कितने पदों का है, 790 का, और कुल कितने पोस्ट जो है यहाँ पे रिक्त पड़े हुए हैं, चार सौ बहत्तर पोस्ट रिक्त पड़े हुए हैं, यानी कि मोर देन 50% पोस्ट रिक्त पड़े हुए हैं। तो देखिएगा विभाग को इस पर्टिकुलर पोस्ट पर भर्ती की बहुत ज्यादा नीड है और मान के चलिए आगे चलकर जब भी भर्ती वगैरह आएगी लगभग 200 से 250 पोस्ट कंफर्म मान के चलिए, तो इस आधार पर तैयारी करिएगा। सेकेंडली यदि मैं बात करूं आरआई भर्ती की, तो इसका भी डॉक्यूमेंट देखिएगा साइड में आपको शो कर रहा हूं। यहाँ पे देखिएगा एक चार दो हजार तेईस की स्थिति में सारा विवरण वगैरह दिया गया है। यहाँ पे देखिएगा कुल कितने पदों का सेटअप है आरआई के, 1090 पदों का सेटअप है, जिसमें देखिएगा 820 कर्मचारी कार्यरत है और कुल कितने पोस्ट यहाँ पे रिक्त पड़े हुए हैं, 270 पोस्ट रिक्त पड़े हैं। और रिसेंटली और भी कुछ प्रमोशन की प्रक्रिया वगैरह होनी है तो मान के चलिए और पोस्ट रिक्त हो जाएँगे। तो देखिएगा यहाँ पे भी कर्मचारियों की नीड वगैरह लगभग मान के चलिए आगे चलकर आरआई के 100 से 150 पदों पर भर्ती वगैरह संभव है। तो देखिए विभाग को नीड बहुत ज्यादा है, कंफर्म मान के चलिए इलेक्शन वगैरह पूर्ण होगा उसके पश्चात इस पर्टिकुलर पोस्ट पर भर्तियां वगैरह आएँगी ही आएँगी। इसके अलावा मैं बता दूं देखिएगा साइड में डॉक्यूमेंट वगैरह शो कर रहा हूं। जब देखिए रिसेंटली हमने यहाँ पे समस्त सामान्य ग्रेजुएशन वाले पदों के लिए अपनी बात वगैरह सीएम साहब के सामने रखी थी, उस दौरान देखिएगा हमने हॉस्टल वार्डन के अतिरिक्त आरआई, पटवारी, अमीन और ADO भर्ती को भी मेंशन किया था, क्योंकि देखिएगा इनके बहुत से पोस्ट रिक्त पड़े हुए हैं और साथ ही साथ इनके जो समस्त विभागीय डॉक्यूमेंट है उनको भी अटैच करके सीएम साहब तक पहुंचाए थे। तो आगे चलकर निश्चिंत रहिए, इन पर भी भर्तियां वगैरह आएँगी और मोस्ट प्रोबेबली इलेक्शन के पश्चात जब संपूर्ण प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगी उसके पश्चात आपको इन समस्त पदों पर भर्ती वगैरह देखने को मिल सकती है। तो उसके आधार पर तैयारी वगैरह करते चलिएगा। अब चलिएगा जो पांचवा और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस पर भी हम लोग बात कर लेते हैं। दरअसल यहाँ पे पूछा गया है कि हॉस्टल वार्डन भर्ती प्रक्रिया कब तक कंप्लीट हो जाएगी। इस पर्टिकुलर प्रश्न को पूछा है भुवनेश्वर कौशिक भाई ने। दरअसल देखिएगा उत्तर के रूप में आपको बता दूं, दरअसल सभी साथी जानते हैं कि इस पर्टिकुलर भर्ती का अब देखिएगा शुरुआती जो अधिसूचना वगैरह है इसको जारी कर दिया गया है। अब देखिएगा आचार संहिता के दौरान लगभग मान के चलिए हफ्ते दस दिन के अंदर इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा और फॉर्म फिलिंग भी प्रारंभ हो जाएगी, यानी कि समस्त जो शुरुआती प्रक्रिया है इस दौरान पूर्ण हो जाएगी। और जैसे ही आचार संहिता और इलेक्शन का प्रोसेस वगैरह कंप्लीट होगा, मान के चलिए दिसंबर मिड के बाद या फिर जनवरी तक आपको इसका एग्जाम वगैरह होते हुए दिख जाएगा। अब देखिएगा जैसे ही एग्जाम कंप्लीट होता है, एग्जाम कंप्लीट होने के लगभग तीन से चार महीने के पश्चात आप मान के चलिए आपको ज्वाइनिंग वगैरह मिल जाती है। कैसे करके मिलती है बता देता हूँ। देखिएगा जैसे एग्जाम वगैरह पूर्ण हुआ, अब देखिए व्यापम का नया ट्रेंड वगैरह देखने को मिला है कि लगभग महीने डेढ़ महीने के अंदर इन लोग रिजल्ट वगैरह जारी कर देते हैं। तो मान के चलिए डेढ़ महीने के पश्चात रिजल्ट वगैरह आपके जारी हो जाएँगे और उसके पश्चात जो अगले डेढ़ से दो महीने वगैरह रहते हैं वो देखिएगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और अन्य जो अंतिम चरण प्रक्रिया वगैरह रहती है उनको पूर्ण कराने में लग जाते हैं। यानी कि ओवरऑल लगभग मान के चलिए तीन से चार महीने का समय आपका लग जाता है एग्जाम कंप्लीट होने के बाद।
यानी कि मान के चलिए यदि जनवरी में एग्जाम होता है तो मई महीने तक आपका संभावित है कि आपको ज्वाइनिंग वगैरह मिल जाएगी, और तब तक संभव भी है क्योंकि मान के चलिए जून जुलाई के दौरान जो अगला आचार संहिता वगैरह लगना है लोकसभा के लिए, तो मान के चलिए यदि सब कुछ सिस्टमेटिक तरीके से होता है तो मई तक आपको ज्वाइनिंग मिल जानी चाहिए, बाकी आगे की प्रक्रिया देखी जाएगी। तो इस आधार पर हम लोग प्रिपरेशन वगैरह कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों की तरफ से जो पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न वगैरह निकल कर आ रहे थे, जिनको हमने पिक किए थे, हमने उसके काफी डिटेल में उत्तर वगैरह दे दिए हैं। अब आगे देखिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा जो है निकल कर आ रहा है, जिस पर मैं बात करना चाहता हूँ, जो कि संबंधित है CGPSC 2021 भर्ती गड़बड़ी मामले से। दरअसल मैं बता दूं, साइड में देखिएगा न्यूज़पेपर कटिंग वगैरह ओपन करके रखा है कि देखिए इस मुद्दे को लेकर कल के डेट में माननीय बिलासपुर हाईकोर्ट में सुनवाई वगैरह रखी गई थी। इसी बीच देखिएगा राज्य शासन एवं CGPSC ने माननीय न्यायालय को पूरे मामले की जांच कर अपनी जो जांच रिपोर्ट वगैरह है इसे सौंप दी है। अब देखिएगा इसके पश्चात जो याचिका करता है उनके वकील ने जवाब प्रस्तुत करने हेतु न्यायालय से दो हफ्ते का समय मांगा है। और इसके लिए बता दूं इस पर्टिकुलर मुद्दे पर अगली सुनवाई का जो डेट है वो है 6 नवंबर 2023 को रखा गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, आगे चलकर क्या निष्कर्ष वगैरह निकलते हैं इस पर्टिकुलर मुद्दे पर, ये तो देखने वाली बात होगी। बाकी जो भी अपडेट्स वगैरह कंफर्म मिलते हैं वो मैं आपको सूचित कर दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मुख्य रूप से यही सब जानकारी जो है मैं आप लोग के साथ साझा करना चाहता था। बाकी बता दूं यहाँ पे मैंने जितने भी स्लाइड्स वगैरह आपको शो किए हैं, यदि आप इनके पीडीएफ वगैरह प्राप्त करना चाहते हैं तो इसे आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्राप्त कर पाएंगे, साथ ही साथ हमारे INSTAGRAM और व्हाट्सएप ग्रुप में भी प्राप्त कर पाएंगे। और यदि आप हमारे इन समस्त ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो उनका भी लिंक आपको इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ साथ कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो जस्ट उस लिंक को क्लिक करिए और इस समस्त ग्रुप के साथ आप जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो को पसंद है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक साथियों के बीच में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.